शिव महापुरान कथा के चौथे दिन गुडियारी के दई हांडी मैदान पहुँचे मुख अतितियों ने दीप्रजलित कर शिव महापुरान कथा की शुर्वात कराई इस अवसर पर प्रमुक रूप से राजिसवा सांसत सरोज पांडे सरकार के बरिश मंतरी रविंदर चौबे विदान सबा में निता प्रतिपक्ष नरायन चंदेल पूर्व मंतरी और विधायक प्रजमोहन अगरवाल संसदिय सचे विकास उपाध्या पूर्व मंतरी केदार क प्रश्यप विधायक अनीता शर्मा विधायक कुल्दीप जुनेजा पंकस शर्मा पूर्व सभापती प्रफुल विश्वकर्मा संजु नरायन सिंग ठाकुर बाजबा प्रवक्ता अमेश शाहों के साथ आयोजन समीती के प्रमुक चंदन बसंत अगरवाल और उनके दुले के दौरान मौझूद रहे शिव महापुरान कता के शुभारव अफसर पर पहुंचे मुक्य अतीती राजिस सबाप सांसाच सूश्री सरोच पांडे ने कहा कि यह हमारे लिए और यहां पर मौझूद सभी भक्तों के लिए और प्रदेश की जंता क्लिक किस्मत की ब पधाई दी कि भगवान बुलेनात की क्रपा आप पर बनी रहे उन्होंने यह भी कहा कि अब तक भागवत कथाओं में इस तरह भक्तों का जनसलाब आसक देखने को नहीं मिला यह पहली बार है जब भक्तों का इतना विशाल मेला इस राइपूर स्थित गुडियारी के धर चति धन्न हैं और हम लोग चतिस गड़ में हैं हम भी आज धन्न हो गए हैं बगवान बोलेनात की क्रपा हम सभी पर बनी रहे हैं चतिस गड़ की पावंधरा पर जो श्रिम महापुरान की कथा ये राइपूर के चतिस गड़ की ये पावंधर राजधनी में जो श्रवन करने का सोभा की मिला है ये जीवन का सुख प्रदान करने वाजी है करुणा प्रदान करने वाजी है तेरी कृपा बिना ना हिले एक भी अनूँ लेते हैं स्वास तेरी कृपा से दन तन बक्कान क्या करूं मैं रांखों के धेले का चपटी बहुत में खजाना को देले का ये शिव की कृपा से मिला हुआ अभी माननी राज्यसवा संसत मौदे कह रही थी कि राइपूर के 36 गड़ के इस पुन्य मैं भहमी पर इस आनंद मैं भहमी पर सर्वस्व शिव है और शिव को पाने के लिए हम राइपूर की इस धरा पर बिडाजमान है अपने जीवन की सार्थत्ता को प्रगट करना है हमको जो मनुष्य की देह मिली है जिस कारण से मिली है वो कारण आपको बार बार हम कथाओं में कहते हैं कि दो कारणों से मानों का शरील मिला है एक बगवान का भजन करने के लिए और दूसरे नंबर पर है अपने कर्म का भूगने के लिए ये दो कारण हमारे जीवन में हैं और इन तोनों कारणों से हमें जो मानों की देह मिली है इस मानों की देह को हमें परमात्मा की भक्ती के साथ में अपना कर्म करते हुए अपने कर्म से हमको पीछे नहीं आटना है